सो गाइस आज की इस video में हम बात करने वाले हैं आने वाली नई Hero Super Splendor के बारे में। जी हाँ भाई, ये गाड़ी अभी आपको इंडिया में मिल जाती है 125 सीसी इंजन के साथ, लेकिन ये गाड़ी अब आपको इंडिया में मिलने वाली है 100 सीसी के साथ, जिसमें कि आपको वही ट्रस्टेबल इंजन देखने को मिल जाएगा भाई। जो इंजन आपको मिल जाता है मौजूदा hero की स्प्लेंडर प्लस में, वही इंजन आपको कंपनी लॉन्च करके देगी hero की super splendor में। जी हाँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को, क्योंकि भाई ये गाड़ी जल्द ही कंपनी लॉन्च करेगी और गाड़ी का जो प्राइस है ना वो आपको बहुत ही कम मिलने वाला है। सबसे पहले जो है बात करते हैं गाड़ी का इंजन, तो यार ये इंजन आपको मिल जाएगा 100 सीसी के साथ और गाड़ी की जो पावर फिगर है वो आपको सेम मिलेगी hero की स्प्लेंडर प्लस वाली ही। माइलेज जो है भाई वो आपको लगभग मिल जाएगा 65 के आसपास का, स्पीड आपको मिल जाएगी 93 के आसपास तक का। गाड़ी में जो है आपको single cylinder four speed gear box मिल जाएगा और ये गाड़ी आपको सेल्फ स्टार्ट, किक स्टार्ट और I three S के साथ आपको देखने को मिल जाएगी 100 सीसी इंजन के साथ। और गाड़ी का जो इंजन होगा वो आपको लेटा हुआ ही देखने को मिलेगा, इस गाड़ी में आपको खड़ा इंजन नहीं मिलेगा, सेम इंजन मिलेगा स्प्लेंडर प्लस वाला। अब बात करते हैं गाड़ी के लुक्स एंड डिज़ाइन, तो भाई जो video आपको दिख रही है ओल्ड वाली super splendor की, तो यहाँ लुक्स आपको बिल्कुल सेम यही वाले कंपनी लॉन्च करके देने वाली है। ओल्ड वाली जो भाई लुक्स है ना वो वापस से कम बैक करेंगे, बस फ़र्क इतना है कि ये गाड़ी अब आपको 125 सीसी के साथ मिल जाएगी। इसमें जो है भाई कंपनी आपको लॉन्च करके देगी फुली एनालॉग मीटर कंसोल, जो पहले आता था भाई वही कंसोल कंपनी वापस से लॉन्च करने वाली है। बाकी जो है भाई गाड़ी में आपको बेसिक से फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे कि आपको इस गाड़ी में मिल जाएगी हेलोजन की हेडलाइट, हेलोजन की टेल लाइट और हेलोजन के टर्न इंडिकेटर्स। बाकी जो है भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा मोबाइल चार्जिंग पोर्ट का भी ऑप्शन, जो कि भाई ये आपको मिल जाएगी यूएसबी पोर्ट के साथ। बाकी जो है भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगा ड्रम, पीछे भी आपको मिल जाएगा ड्रम। डिस्क का ऑप्शन शुरुआत में नहीं लॉन्च होगा, बाद में आपको कुछ वेरिएंट एक्स्ट्रा देखने को मिल जाए, जिसमें कि भाई आपको एटलीस्ट भाई सिंगल डिस्क देखने को मिल ही जाएगी और भाई ABS बाद में आता रहेगा, तो बेसिक पहले लॉन्च किया जाएगा। बाकी जो है भाई फ्रंट में आपको टायर मिल जाएगा 2.75 का, जो कि 18 इंच के अलॉय व्हील के साथ आएगा। जो टायर पीछे का होगा वो थोड़ा सा वाइड होगा, वो जो है भाई आपको 3.00 का देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको 18 इंच के अलॉय व्हील के साथ मिलेगा। जो भाई डिज़ाइन होगा एलॉय का वो आपको पुराना वाला सेम मिलेगा जो आपको मिल जाता है, चाहे वो स्प्लेंडर फाइव प्लस का एलॉय आ जाए, चाहे ओल्ड वाले एलॉय वापस आ जाए।
आगे जो है आपको मिल जाएगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, पीछे आपको मिल जाएगा ट्विन शॉक एब्जॉर्बर जो कि भाई एडजस्टेबल रहेगा। गाड़ी में जो है भाई कंपनी आपको ऑफर करेगी single piece seat, single piece grab rail और single piece handle bar, leg guard आपको मिल जाएगा, साड़ी गार्ड आपको मिल जाएगा भाई, फुटरेस्ट जो है लेडीज़ वाला भी रहेगा और भाई जो राइडर है और जो भाई फुटरेस्ट होगा पिलियन का, दोनों ही फोल्डेबल रहने वाले हैं। गाड़ी में जो है भाई आपको टोटल चार कलर देखने को मिल जाएंगे, ब्लैक, रेड, ब्लैक, पर्पल और रेड और वाइट। भाई कुछ ऐसे आपको चार कलर ऑप्शन देखने को मिल सकते हैं। ओवरऑल जो है गाड़ी ए टू जेड बहुत ही अच्छी रहेगी। इसका जो भाई प्राइस होगा ऑन रोड वो जाएगा लगभग तिरानबे हज़ार रुपये के आसपास तक का ऑन रोड। और भाई जो hero की सुपर है ये आपको सौ सीसी में मिल जाएगी आने वाले तीन से चार महीने के बीच में। तो आप लोग भाई चाहे तो वेट कर सकते हैं, क्योंकि भाई hero की जो सुपर है इसकी सेल फिगर बहुत ही ख़राब निकल के आ रही है। जो भाई ग्लैमर है उसकी भी सेल फिगर कुछ खास निकल के नहीं आ रही है। कंपनी ने जो है भाई पैशन एक्सटेक को डिसकंटिन्यू कर ही दिया, तो भाई पैशन जो है वो भी आपको सौ सीसी में मिल गई। तो भाई उम्मीद लगा सकते हैं कि जो hero की सुपर है ये गाड़ी भी आपको सौ सीसी में मिल जाएगी। तो भाई लाइक कर देना video को, मिलते हैं किसी और video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।